केरल में एक बार फिर नीपा वाइरस का खतरा मंडराने लगा है जाच के दोरान एक यूवक में नीपा वाइरस पाया गया फिलहाल इस यूवक को आइसोलेशन में रखा गया है ताकि इस वाइरस को फैलने से रोका जा सके केंद्र और केरल सरकार का कहना है कि वाइरस को रोकने के लिए सभी कदम उठाये जा रहे हैं इस पूरे मामले में और जानकरी दे रहे हैं हमारे सहयोगी सिधात पांडे केंद्र ने अब इस बात की पुष्टी कर दी है कि केरल में एक 23 साल के स्टूडन को निपा वाइरस हुआ है दरसल जब बलड टेस्क के रिजल्ट वापेस आए तो ये कनफर्म हो गया है कि स्टूडन को निपा वाइरस हुआ है student की देखरें की जारी है चिकितसादी जारी है उनको वहां पर और isolate किया गया है ताकि बिमारी जो है और नहीं फेले केंडर सरकार का कहना है कि स्थितिक control में है नियंतरन में है और केंडरी सरकार के साथ एकदम लगातार बाचीत हो रही है केंडरी की केंद्र की एक मेडिकल टीम भी गई है केरल ताकि वहां पर जो भी सुविधा अगर प्रवाइड करने एक्सपर्ट गाइडेंस वगर अगर देना हो तो केंद्र से भी वो एक्सपर्ट गाइडेंस आ रहा है कोई भी किसी तरह की कमी नी रखी जाएगी अल्रेडी हमने पूरे अपने सिस्टम को गेर अप करके उनके साथ जोड़ दिया दरहसल पिछले साल अठारा केसे रिपोर्ट किये गए थे निपा वाइरेस के केरिल में जिसमें से 17 लोग की मौत हो गई थी तो केंद्र और राज की जा रही है लेकिन सरकार का कहना है कि कोई पैनिक ज़रूरत नहीं है क्योंकि दोनों सरकार केंद्र सरकार और राजी सरकार सारे प्रियास कर रही है और जितने लोग इस डिए साल के स्टूड़ attack में आये थे उनकी भी चानील पिन सारे शाल जब भी उनको ऐसे लक्षन उनके अंदर हो तो तुरंत उन्हें भी जो है स्वास्त सुविधाय और चिकिस्था उन्हें उपलब्द कराई जाए केंद्रिय स्वास्तमंत्री डॉक्टर हर्शवर्दिन ने इस वाइडिस के बारे में ये बात हमें बताई